धमाका करेंगे नक्सलियों की लड़ाई का केंद्र होगा पूर्वती कैंप। सीआरपीएफ, कोबरा और डीआरजी के 1500 जवानों की सुरक्षा में कैंप खुला है। SP Kiran Chavan ने News18 से कहा कि अंतिम चरण में नक्सलवाद है, इलाके में शांति विकास के लिए कैंप काफी अहम साबित होगा। उन्होंने बताया कि यहां ढाई महीने में सात कैंप खोले गए हैं।
नक्सलियों के बटालियन के लीडर हिड़मा और उसका गांव है पूर्वती, इन दिनों काफ़ी चर्चा में इसलिए भी है क्योंकि पूर्वती वो इलाका है जहां पर एक समय ऐसा था कि जवान उस इलाके में जाने से कतराते थे, आम आदमी वहां जाने से डरते थे, लेकिन आज उस गांव में जवानों ने नया कैंप खोला है और कैंप के साथ साथ यहाँ पर विकास के रास्ते भी जो यहाँ पर खुलेंगे। इस वक्त मेरे साथ में अ, sukma SP Kiran Chavan है, जिन्होंने खुद यहाँ रहकर ये कैंप खोला है, उनसे चर्चा करते हैं। सर, पूर्वती सुरक्षा बल के लिए इतना जरूरी क्यों है सर?
आप जानते हैं कि जो पूवर्ती है पीएलजी वन का जो आधारभूत कोर इलाका जिसको माना जाता है, यहाँ हिडमा जो पीएलजी का कमांडर है और बहुत सारे इंपॉर्टेंट घटना में रहा है। उसके अलावा अभी जो करंट बटालियन का लीडर है बारसे देवा, उनका गृह ग्राम है। इसके अलावा सौ से ज़्यादा नक्सली पूवर्ती गांव से आते हैं और ये पूरा गांव मतलब नक्सलियों के लिए एक आधारभूत इलाके जैसे काम करता था। सुरक्षा बल जिसमें एसटीएफ, डीआरजी, उसके अलावा कोबरा, सीआरपीएफ, सभी लोगों ने मेहनत करके यहाँ सुरक्षा कैंप स्थापित कर दिया गया है और नक्सलियों का जो खात्मा की रणनीति है उसके उसमें हमने एक पैर और आगे रखा है और बहुत हिम्मतपूर्वक ये पैर रखा गया है।
सर, टेकलगुड़ा में आपने कैंप खोला, वहाँ पर नक्सली अटैक हुआ और तीन जवानों की शहादत भी और नक्सली भी मारे गए। उसके बाद कितना चुनौतीपूर्ण था उससे आगे बढ़ने का पूर्ति, क्योंकि अक्सर हमने देखा है कि जब भी ऐसी घटना होती है उसके बाद जो है फोर्स या तो स्टेबल होती है या फिर पीछे हटती है।
ये मैं टेकलगुड़म घटना के बारे में बताना चाहूँगा। इस घटना में जो पीएलजी है आमने सामने आके भिड़त हुई थी और इसमें पीएलजी का, का काफ़ी नुकसान हुआ और उस नुकसान की वजह से उनका जो मॉरल था वो डाउन था, इसलिए वो लोग हम टेकलगुड़म के बाद आगे बढ़ने के बाद वो हमारे साथ भिड़ने के लिए नहीं आए। और टेकलगुड़म में हमारे जवानों की शहादत हुई, लेकिन जवान बहुत बहादुरी से लड़े। जो बहादुरी जवानों ने दिखाई उसकी वजह से जवानों का जो हौसला है वो बहुत बुलंद है और उस बुलंद हौसले की वजह से ही टेकलगुड़म में घटना होने के बावजूद भी जवानों का जो धैर्य था और चुनौती को उन्होंने एक्सेप्ट किया और हम आगे कैंप पूवर्ती गांव में कैंप लगाए। इससे नक्सलियों को जो मजबूत इलाका है जिसको हम गढ़ कह सकते हैं उसको तोड़ने में काफ़ी मदद मिलेगी।
क्या सर, नक्सलियों के खिलाफ आने वाले दिनों में जो लड़ाई में पूर्ति कैंप कितने महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा?
बहुत महत्वपूर्ण भूमिका बजाएगा। सबसे पहले ये जो इलाका था ये उनका आधारभूत इलाका, यहाँ से मतलब संगठन में रिक्रूटमेंट, उसके अलावा उनका जो राशन, खाना पानी और बहुत सारी चीज़ें यहाँ से मतलब पब्लिक से कांटेक्ट वगैरह बहुत सारी चीज़ें होती थी।
इसके अलावा उनका जो साइकोलॉजिकली ये है कि हिडमा का गृह ग्राम है, उसलिए उनका जो मोटिव है उस पर भी ये बहुत प्रहार करेगा। और यहाँ से जो जबागट्टा, मीनागट्टा, उसके अलावा मेटागुडम, भट्टीगुड़ा, कांचाल, ये जो इलाके हैं ये बहुत नज़दीक है, तो आने वाले में नक्सलियों के खिलाफ रणनीति के लिए पूर्वती कैंप एक कारगर बनेगा।
सर, यहाँ हिडमा के बारे में यहाँ पर क्या उनका परिवार है, क्या उनका घर है, यहाँ पर यहाँ पे किस प्रकार के नक्सलियों ने यहाँ पर जैसे तालाब बनाया है यहाँ पर, और क्या आपको जानकारी मिली?
यहाँ देखने को मिला कि एक बहुत बड़ा तालाब है, उसके अलावा बहुत बड़ी नक्सलियों की खेती है। उसके अलावा हिडमा के रिलेटिव यहाँ रहते हैं, उसकी मम्मी से भी मेरी मुलाकात हुई, मैंने उनका अश्योर किया है कि आपको कुछ परेशानी नहीं होगी और गाँव वालों को भी हमने अश्योर किया है कि जो कैंप खुला है तो गांव के विकास के लिए ही खुला है, कैंप आने से गांव का जो विकास का रास्ता है वो खुल जाएगा।
सर, सत्तर दिनों में सात कैंप खोले हैं आपने, जिसमें पांच जो है घोर नक्सल इलाके में, सर कितना चुनौतीपूर्ण था सर?
काफ़ी चुनौतीपूर्ण था, मतलब ऐसी जगह जाना जहाँ मतलब कुछ पूरा जंगल है, न, नाले नदी है, उसमें कुछ नहीं, तो इतने जवान जाके वहाँ बैठाना, फिर उनका जो पूरा स्ट्रक्चर खड़ा करना, उसके अलावा नक्सलियों का जो खतरा है वो लगातार रहता है, उसके बावजूद तो नक्सलियों को खदेड़ने में हमें सफलता मिली है। और आ, मैं वही कहना चाहूँगा कि ये जो हमारी गति है वो आने वाले दिनों में और बढ़ेगी। मैं नक्सलियों से ये अपील करना चाहता हूँ कि जल्दी से जल्दी शस्त्र का त्याग करके समर्पण करें।
ये थे Sukma SP Kiran Chavan, जिन्होंने ढाई महीने में मात्र इतने कम समय में सात जो है कैंप खोले, जिसमें पांच नक्सल प्रभावित इलाके में ये कैंप स्थित है। और निश्चित तौर पर आने वाले दिनों में नक्सलियों के खिलाफ की खिलाफ में जो लड़ाई चल रही है उसमें पूर्ति कैंप की जो भूमिका है वो महत्वपूर्ण होगी। सतीश चांडक, News18 Sukma.
Sukma के हिड़मा के गांव पूर्वती गांव में नक्सलियों ने खेती कर रखी थी। गांव से 100 मीटर दूर करीब चार एकड़ में नक्सलियों ने सब्जी, केला और नारियल की फसल लगा रखी थी। गांव के बाहर एक बड़ा तालाब है जहां मछली पालन किया जाता है ताकि यहां नक्सलियों को खाने पीने में कोई दिक्कत ना हो। लेकिन अब यहां सुरक्षा बलों ने कैंप स्थापित किया है।
गांव जो कि घोर नक्सल प्रभावित क्षेत्र में है और यहाँ आसपास जो है पूरे जो है मुख्य धारा से कटा हुआ गांव है। आसपास ना तो कोई बड़ा शहर का मुख्यालय है और ना ही यहाँ पर किसी प्रकार की सुविधा है। ऐसे में नक्सलियों के सामने सबसे बड़ी चुनौती है खाने पीने का सामान वो कहाँ से लाए। तो इस वक्त मैं जिस खेत में मौजूद हूँ, ये खेत बताया जाता है कि ये नक्सलियों का खेत है और ये पीएलजीए के द्वारा जो है यहाँ पर खेती की गई है। और ये जो है बैंगन यहाँ पर देखे जा रहे हैं कि ये जो बैंगन है ये नक्सलियों के द्वारा उत्पादन की गए बैंगन है। यहाँ पर करीब जो है तीन से चार एकड़ में ये खेती की गई है। यहाँ पर बैंगन फसल के अलावा यहाँ पर और भी कई फसलें यहाँ पर बोई गई है। यहाँ पर केले के पेड़ भी लगाए गए हैं। इसके अलावा और भी उनके जो ज़रूरत की जो चीज़ें हैं उनकी खेती यहाँ पर की गई है। फिलहाल यहाँ पर जवानों का गांव पे तो कब्जा हो ही गया है, साथ साथ उनके तमाम जो सोर्सेस हैं उस पर भी जो है जवानों ने कब्जा कर लिया है। सतीश चांडक, News18 Sukma.
Sukma में Most Wanted Hidma का अब आपको घर दिखाते हैं, जिसमें 25 लाख के इनामी नक्सली के घर की पहली तस्वीर आपको दिखा रहे हैं, पर ताला लगा हुआ था। बुजुर्ग मां घर से बाहर थी, दो दिन से यहां सुरक्षा बलों का कब्जा है।
पूर्वती गांव में हूं और ये गांव इसलिए खास है क्योंकि यहाँ पर नक्सलियों के बटालियन का प्रमुख और नेता हिड़मा का पैतृक गांव है। जवानों के लिए Most Wanted Hidma, जिस पर 25 लाख का इनाम है, और इस वक्त मैं ठीक जो मेरे पीछे आप घर देख रहे हैं, ये घर जो ग्रामीणों से और सुरक्षा में जानकारी मिला है कि ये घर जो है वो हिड़मा का बताया जा रहा है। और ये घर जो है अमूमन जो बस्तर में जैसे आदिवासियों के घर होते हैं ठीक वैसे ही घर है। और घर में यहाँ पर फिलहाल कोई नहीं है, लेकिन यहाँ पर उनके जो पालतू जानवर है वो यहाँ पर जरूर देखे जा रहे हैं। फिलहाल जो है घर में ताला लगा हुआ है यहाँ पर, जैसा कि एक कमरे का घर जो है वो कच्चा घर यहाँ पर दिखाई दे रहा है और उस पर भी जो है ताला लगा हुआ है। बताया जाता है कि यहाँ पर हिड़मा की एक बूढ़ी माँ यहाँ रहती है और वो जो है किसी काम से दूसरे पारा में गई हुई है। यहाँ पर जो है करीब एक हज़ार की जनसंख्या करीब जो है सात पारों में निवास करते हैं यहाँ पर। और अगर सुविधा की बात करें तो यहाँ पर सिर्फ जो है सोलर प्लांट के अलावा यहाँ पर कोई भी शासकीय सुविधा यहाँ पर नहीं है। और इस वक्त हम जो है ये हिड़मा जो कि नक्सली Most Wanted है, जिसमें 25 लाख का इनाम है, उसके घर में हम इस वक्त मौजूद हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये घर जो है यहाँ पर दो घर है हिड़मा के टोटल, एक में एक कमरा एक में एक कमरा है। और जो जानकारी मिली है कि यहाँ पर जो है फिलहाल उनकी बूढ़ी माँ यहाँ पर रहती है। सती चांडक, News18 Sukma.
बीजापुर से बड़ी खबर का।